Hello and welcome to my channel Swati's world and lifestyle. Friends, आज स्टार्ट करने वाली हूँ मैं करवा चौथ स्पेशल सीरीज़। तो फ्रेंड्स बने रहिए मेरे साथ मेरे वीडियोस में। अगर वीडियोस अच्छी लगती हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम देखेंगे अपने फेस को हम किस तरह से पैम्पर कर सकते हैं, स्किन केयर किस तरह से कर सकते हैं, क्या क्या चीज़ें हैं जो हमारी स्किन को हेल्दी बनाने में यूज़फुल हैं। तो फ्रेंड्स मेकअप करके तो हम सभी बहुत ही अच्छे लगते हैं, बहुत ही सुंदर लगते हैं, बट हमारी जो रियल स्किन होती है हमें उससे भी उतना ही प्यार होना चाहिए जो कि मेकअप वाली स्किन से होता है। तो फ्रेंड मेकअप हम हर समय अपने फेस पर नहीं लगा के रख सकते हैं, हमारी स्किन को सांस लेने की भी ज़रूरत होती है। मेकअप तो सिर्फ हम शादी पार्टी में कहीं पर भी जाते हैं तो वहाँ पर हम ये कर सकते हैं, बट हमें डेली में और घर में जब हम रहते हैं तो हमें अपनी जो रियल स्किन होती है उसी के साथ रहना होता है। और अगर रियल स्किन हमारी बहुत ही ज़्यादा अच्छी होगी, चमकदार होगी, हेल्दी होगी, तो फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा हमें अच्छा फील होगा, हमें अच्छी एक कॉन्फिडेंस आएगा। तो फ्रेंड्स अपनी स्किन को मेकअप के साथ साथ मेकअप भी कीजिए। तो फ्रेंड्स मेकअप के साथ साथ अपनी स्किन को आप तरह से स्किन केयर कीजिए, फिर अपनी पर्सनल ग्रूमिंग कीजिए। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में मैं आपको face grooming के सारे टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगी, जैसा कि वीडियो में मैंने बताया है। और फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियोज़ जो आ रही हैं वो भी आ, सीरीज़ आ रही है, करवा चौथ स्पेशल है, उसमें आपको हेयर केयर से रिलेटेड वीडियोज़ मिलेंगी देखने के लिए, आपको मैनीक्योर, पेडिक्योर, बॉडी केयर सारी चीज़ों से रिलेटेड वीडियो मिलेंगी। येस ऑफ कोर्स मेकअप तो ज़रूर ही होगा, क्योंकि मेरा जो चैनल है मेकअप फैशन हेयर स्टाइल से रिलेटेड है। तो फ्रेंड्स मेकअप तो हम कैसे भूल सकते हैं, तो मेकअप भी होगा, बट मेकअप हमारी सेकेंडरी चीज़ होती है, फर्स्ट होती है हमारी स्किन केयर। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम अपनी स्किन को बिना मेकअप के किस तरह से ग्लो कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स पहले स्टेप में हमारे face grooming क्या आता है कि हमारा फेस क्लीन एंड क्लियर है या नहीं। तो आज हम अपनी eyebrows को शेप अप करेंगे पहले और अपने हेयर रिमूव करेंगे फेस के। तो सबसे पहले इस तरह का दांतों वाला एक हेयर बैंड आप ज़रूर लगाइए, क्योंकि ये हमारे बाल जो होते हैं बीच में आते हैं ड्यूरिंग हेयर रिमूवल। तो इसको हम पहले लगा लेंगे और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर मैं ले रही हूँ स्वीट का five in one hair trimmer. तो फ्रेंड्स ये इस तरह के अटैचमेंट्स के साथ में आता है और इसको यहाँ से ओपन करते हैं तो यहाँ पर ये बैटरी लगी होती है, एक बैटरी हमें यहाँ पर इंसर्ट करनी है और इसके बाद ये हमारा रेडी टू यूज़ हो जाता है। तो फ्रेंड्स बहुत ही इजी है इसको डील करना। तो इसको हल्का सा हम घुमाएंगे और हमारा जो ट्रिमर है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो इस एरिया से आप अपने जो अपर लिप्स हैं वहाँ के हेयर को रिमूव कर सकते हैं या अपनी eyebrows हैं वहाँ के हेयर को रिमूव कर सकती हैं। तो फ्रेंड्स ये टू इन वन ट्रिमर है, इस समय जो मैंने अटैचमेंट लगाया हुआ है।
तो फ्रेंड्स ये ब्रश की हेल्प से इसको क्लीन कर लेंगे। तो दो ब्लेड लगे हुए हैं इसमें, एक छोटा है और एक बड़ा है, तो उससे हम eyebrows को क्लियर करेंगे। तो फ्रेंड्स eyebrows को आप स्पूली से कॉम कर सकती हैं और नीचे करने के बाद आपको सारे जो बाल हैं वो दिख जाएंगे, कितने बाल हमको रिमूव करने हैं। तो आपको जो छोटा वाला ब्लेड है उससे आप कर सकती हैं, क्योंकि अभी आपका हाथ सेट नहीं है तो आप इस तरह से इसको eyebrows की शेप को फॉलो करते हुए बालों को ट्रिम करेंगे इस तरह से। और उसके बाद फ्रेंड्स जो बीच का पार्ट है इसे भी आप छोटे वाले जो ब्लेड है उससे ही क्लीन करें। और उसके बाद eyebrows का जो नीचे का पार्ट है उसको भी आप जो छोटा वाला ब्लेड है उससे ही क्लीन करें, क्योंकि फ्रेंड्स ये बहुत ही छोटे-छोटे से एरिया को कवर करता है, इसलिए आपको यहाँ पर बड़ा ब्लेड यूज़ करने की नीड नहीं है। आप यहाँ पे छोटे वाले ब्लेड से ही काम चला सकती हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं कि eyebrows हमारी शेप अप हो गई हैं, बहुत ज़्यादा हमें यहाँ पर डीपली नहीं जाना है। उसके बाद इसको क्लीन कर देना है इस तरीके से, और उसके बाद ये वाला अटैचमेंट हम निकाल देंगे। और उसके बाद हम जो हेयर रिमूवर का अटैचमेंट है जो हम अपने बॉडी पर भी इसको अप्लाई कर सकती हैं, तो इसको हम अपने चीक्स पर यूज़ करेंगे। तो इसको हम अपोजिट डायरेक्शन में मूव करेंगे इस तरह से, और हमारी स्किन हो जाएगी बिल्कुल क्लीन एंड क्लियर। तो आप ये देख सकते हैं बिल्कुल फेस क्लीन हो गया है। उसके बाद फेस वॉश कर लेंगे और तुरंत हम एक बहुत ही अच्छा सा टोनर अपने फेस पर अप्लाई करेंगे, जिससे हमारी स्किन हाइड्रेट रहे, क्योंकि फ्रेंड्स हेयर रिमूव करते समय हमारी स्किन थोड़ी सी ड्राई हो जाती है। उसके बाद आप देख सकते हैं बिल्कुल क्लीन एरिया हो चुका है। उसके बाद हम यहाँ पर अपना सीरम अप्लाई करेंगे। तो मैं यहाँ पर डर्माडॉक का नियासिनामाइड सीरम है वो अप्लाई कर रही हूँ। फ्रेंड्स बहुत ही अच्छी तरह से स्किन में एब्जॉर्ब हो जाता है और हमारे स्किन को एक हाइड्रेशन एंड ग्लो प्रोवाइड कराता है। तो फ्रेंड्स सीरम आप अपनी फेस के अकॉर्डिंग ज़रूर यूज़ करें। उसके बाद हम यहाँ पर फेस मॉइस्चराइज़र अप्लाई करेंगे। मैंने यहाँ पर डर्माको का फेस मॉइस्चराइज़र यूज़ किया है। तो फ्रेंड्स मौसम भी चेंज हो चुका है, आप चाहें तो क्रीम भी अप्लाई कर सकती हैं। तो फ्रेंड्स ये सबसे पहला स्टेप है कि आप अपने हेयर को रिमूव कीजिए और उसके बाद अच्छी तरीके से अपना स्किन केयर कीजिए। तो फ्रेंड्स अभी स्किन केयर की जो वीडियोज़ हैं वो आनी बाकी हैं, ये अभी मैंने आपको face grooming के बाद की बताई हैं।
उसके बाद कोई भी अच्छा सा सनस्क्रीन अपने फेस पर ज़रूर अप्लाई कीजिए, मसाज कीजिए और लिप्स को नरिश करना बिल्कुल भी मत भूलिए लास्ट में। तो फ्रेंड्स ये तो था मेरी सीरीज़ का पहला वीडियो। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो भी बहुत ही जल्दी आने वाले हैं। तो फ्रेंड्स वेट कीजिए मेरे वीडियोस का, अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। Till then bye bye.
Thanks for watching.